आजी स्टूडेंट्स आज अज असी अपनी प्लस टू क्लास इंग्लिश इलेक्टिव दे ग्यार्मी ऐसे दा ग्रीन रेवलुशन जिसनु के नॉर्मन इब और लॉग ने लिख्या हुया है इस चैप्टर दे असी multiple choice type question answers cover करांगे एह वीडियो इस चैप्टर दी सेरीज दा साधा तीसरा वीडियो होएगा इस चैप्टर दे पहले वीडियो दे विच असी इस चैप्टर दे राइटर नॉर्मन इबरलॉग दे बारे जो introductory paragraph है उसनु डिसकस किता है आते नाल ही इस चैप्टर दे पहले 5 passages नु डिसकस किता है मैं उमीद कर दा हां कि तुसी ए वाला वीडियो जरूर देख्या होएगा जेकर तो अड़ा ही वीडियो मिस होया है ता मैं तुन सक्रीन दे टोप राइट कॉर्णर दे उपर इस वीडियो दा लिंक पर राइट कर रहे हैं हां ता जो तुसी ए पहला वीडियो देख पाऊं इसे तरहां स्टूरेंट्स इस चैप्टर दे दूसरे वीडियो दे विच मैं इस चैप्टर दे बाकी passages नु डिसकस किता है जि मैं के तुसी सक्रीन दे उपर देख पा रहे हूं मैं इस चैप्टर दे टेक्स दे विच जिनने वी difficult terms आयने उना नु मैं पड़ी easy language दे विच तौनू explain किता है अते इस चैप्टर दे glossary notes दे विच जिनने वी terms आयने उना नु भी मैं नालो नाल explain किता है उमीद कारदां बच्चेओं के तुसी यहे वाला वीडियो ज़रूर देख्या हूएगा जे कर तो अड़ा यहे वीडियो मिस होया है ता मैं तो नू सक्रीन दे top right corner दे उपर इस दूसरे वीडियो दा भी link प्रवाइट कार रहे हां ता जो तुसी आज वाले सारे question answers नू चंगी तरह समझ पाऊं Students, आज वाले इस chapter दे तीसरे वीडियो दे विच असी glossary notes तो बाद जो comprehension वाली exercise देती होई है उस दे विच सानू बहुत सारे question answers देते गए ने जिना देविचों काफी ज्यादा multiple choice type वाले question answers ने आते नाल ही तो अडे exam देविच पुछे जान वाले short answer type questions ने अज वाले वीडियो देविच बच्चे होई है आपा सारे question answers discuss करांगी Students, आज आपने multiple choice question answers शुरू करन जा रहे हैं Comprehension दे exercise देविच तड़ा जड़ा पहला question है वो इसे तरांदा है असी पहला question पढ़ दे हां कि दा author thinks that the term the green revolution is not really appropriate because Choose one ता इस chapter दे जो writer ने जी author ने Norman E. Berlog ओ सोच देने कि जड़ी the green revolution वाली यसी term use कर दे हां जो यसी शवद यूस कर दे हां एहे appropriate नहीं हन appropriate दा मतलब हुन दा बच्चे ओ सही क्योंके ता सानु चार answers दिते हुए ने आपने उदे विच जड़ा सही है वो चुनना है ता बच्चे ओ इस chapter दे पहले पैसे दे विच ही एक अलाजन दिया है के जड़ी the green revolution term है जो popular press ने use किती है एहे शायद premature है, too optimistic है या too broad in scope है ता मैं इस दे बारे काफी तानू detail दे विच समझाया सी ता सी पहला एक वरी बच्चे ओ options आपने देख लेने है ता पहला है जी के it often implies some changes which have not taken place के एहे अक्सर implies दा मतलब सानू दास दी है उना changes बारे कुछ बदलाव बारे जड़े हजे आए नहीं हां साड़े समाज देविच एही कांसर हो सागदा है परन्तु आपां बाकी वी answer एक वरी देख लेने है ता भी answer है जी के there has been no revolutionary increase in the production of food grains other than wheat कनक तो इलावा किसे भी food grains देविच अनाज दी पैदावार देविच कोई क्रांतिकारी increase नहीं होया वादा नहीं होया तब अच्यो एह option दा बिल्कूल गलत है क्योंके सानू इस chapter नू पढ़के पता चलत है wheat, rice, and maize देविच काफी क्रांतिकारी increase होया इन अधी production देविच C answer है के only farmers have benefited from it के सिरफ farmers नू ही green revolution तो फैदा होया है benefit दा मतलब फैदा होना एवी बच्यो आंसर गलत है because जदो green revolution आंदी है ओदे विचे सिरफ farmers नू ही benefit नहीं हुंदा सब्सक्राइब लोग ने जो के पुख मरी दा starvation दा शिकार हो रहे हुंदे ने ओना नू भी खाणा मिलना जानदा है सरकारा नू भी फैदा हुंदा है ता फेर ओहो इन लोग का दा जो green लोग ने जीवन पदर उचा करन दियां कोशिशा कर दियां या पा सारीयं गलना चैप्टरच पढ़ियां इस करके यह वलांसर भी गलत है D. It is relevant only to the developing countries के एहें सिरफ जड़े विकास शील देश ने developing दा मतलो बच्चे वो विकास शील देश जिना दे विसाड़े पारतवर की देश भी शामिल ने के उना दे लई ही सार्थक ने relevant दा मतलो उना दे ना लियना दा relation है के green revolution सरफ हो थी आई है बाकी countries नी आई तब अच्चे वह जा नहीं हुंदा जदो भी कदे आइंस दे विच कोई तरक्की हुंदी है बेनेफिट पूरे संसार दे देशा नू मिल ला है चाहे ओ कोई developing country है चाहे develop country है इस करके D answer भी साड़ा गल्थ हो गया तब बिल्कुल ठीक है जी साड़ा जड़ा A answer है ओ सही है क्योंके कुछ change हजे नहीं आए जो के society दे विच आने चाहीं दे सी ताहीं राइटर ने पहले पैरिच के हासी कि हजे असी दा green revolution दी जड़ी term है जो शाबद ने और यूस दा कर ले ने परन्तु हजे है पुरी तरा जड़ी situation है mature नहीं है हजे कुछ जादा ही असी optimistic है कुछ जादा ही आसवंद है हजे सानु होर बहुत जादा ग्रांती कारी तबदिलियां ले अनिया पैन गया जिस दे नाल साड़े पूरे संसार दे भी चुपकमरी खतम होए अते जो भी अनासदेना रेलेटिड प्रावलम्ज ने उहो खतम होन साड़ी इसे exercise दा जड़ा दूसरा question है ओ भी multiple choice type वाला ही question है सिपाड लेने हा के दे author thinks that through the green revolution choose one के लेखक नॉर्मन यी बरलोगे सोच देने के green revolution दे करके यी चीज होई है साने choose one एक option चूज करनी है साड़ी पहली option है के nothing has been achieved के कुछ भी प्रापत नी होया achieve दा मतल हुंदा बच्चे ओ प्रापत होना बच्चे ओ ये ता बिल्कुल ही गलत है green revolution देनाल कई सारे जो ग्रीब लोग ने उनना दा जीवन पदर उच्छा होया है अपानू चैप्टर पढ़के पदा चलदा है के उनना नू better schools मिले है better road transportation मिली है अथे better hospitals जो public services ने उनना नू मिली है ने ता आंसर बिल्कुल गलत है b है a great deal has been achieved के काफी कुछ a great deal ये determiner होनदा बच्चे हो के काफी कुछ प्रापत कर ले आ गया है ये answer हो सागदा है अब आईसनों हजे considerations राख दे है काफी पहला C थे D देख लगने है C है के दा food problem in the developing countries has been solved के जड़े विकास शील देश ने ओना दे विच जड़ी पोजंदी समस्या है ओहो solve होगी उस ते निजात पाले आ गया तब अच्चे हो हजे भी developing countries दे विच ओजंदी समस्या ते निजात नहीं पाया गया हजे भी बहुत सारे लोग starvation दा शिकार हों देने ता एवी answer गलत है D है The gap between the rich and the poor countries has in fact widened के जड़े rich दे poor countries ने अमीर दे ग्रीब देश ने ओना दे विचकार जड़ा gap है जो एक वक्रेमा बनेया होया है ओ होर widened हो गया मतलब होर ज़्यादा बाद गया simple जा मतलब के ग्रीब ते अमीर देशां दे विचकार जड़ा पाड़ा है ओ होर ज़्यादा बाद गया तब अच्चे ओ इस गल बारे chapter दे विच ता कुछ नहीं आया अप पूरा chapter पड़े आया बिल्कुल chapter दे लास्ट paragraph दे विच एक गल आयी सी दसमे paragraph दे विच जो इंडियन आर रिलेटेर सी उस दे विचे दस्या गया सी के पिछले 40 सालां तो जिवें के मात्मा गंदी जी के अंदे रहे ने जड़ा intellect ते labor तबका है जो पड़या लिख्या बुद्धी जीवी तबका अते कम करन वाला तबका है ओदे विचकार एक divorce बने आ हुए एक separation बनी हुए इसी Green Revolution ने उसनु खतम करन दी कोशिश किती है परन्तु एथे जड़ी गल आ रही है ता countries दी गल आ रही है ता country वाली गल ता पूरे chapter च नहीं आई ता A भी साड़ा answer गल्थ हो गया तैदा मतलब जो सी B नू consider करया सी ओँ answer सही है के a great deal काफी कुछ Green Revolution ने achieve किता है परापत किता है परन्तु सारा कुछ परापत नी किता हजे भी बहुत कुछ परापत करना बाकी है Students असी last two class English elective दे आलड़ी बहुत सारे chapters कवर कर ले ने साथी पहली book Dear to all the muses दे असी काफी सारे chapters जे में के साड़ा पहला chapter Warrior Against Weeds दूसरा chapter A Most Forgiving Ape थर्ड चेप्टर A Young Turkish Catastrophe फोर्ड चेप्टर A Tiny Century फिफ्ड चेप्टर Manomajra सिख्ड चेप्टर Jamaican Fragment 7th chapter The Heritage of India 8th chapter Gold in the North 9th chapter My Greatest Olympic Prize असी आलड़ी कवर कर चुके हां इसे तरह साथी second book The Literary Petals दे बहुत सारे chapters जिमें के पहला chapter Hind की चादर शीर गुरूतेग बहादर जी 4th chapter The Gambling Match 7th chapter The Eternal Why अते 9th chapter After 20 Years असे बुग दियां सी बहुत सारी जिमें के पहली poem है साथी Border Guards दूसरी है My Heart Leaps When I Behold 3rd poem The Quality of Mercy 4th poem The Fancy Dress Show 6th poem The Song of India 7th poem The Tree Fell Down ये असी कवर कर चुके हां मैं इना सारे chapters दे comprehensive explanation अते analysis दे वीडियो इना दे question answers दे वीडियो अते इना देना related exercise solution दे सारे वीडियो आलेडी तुर्डनल शेयर कर चुके हां असी Dear To All The Muses दा दस्वाँ essay The Green Revelation continue किता होया है जैकर बच्चे हो तुसी एस सारे chapters दे वीडियो देखना चाहन दे हो ता मैं तुनू सक्रीन दे टॉप राइट कॉर्नर दे अपर प्लस टू क्लास English Elective तुर्डनल शेयर कुछ दे लिंक प्रवाइट कर रहे हां जिस्ते जाके तुसी एस सारे वीडियो देख साग दे तुर्डन्ट साड़ा तीसरा क्वेस्चन है जी के स्टेट वैदर टू और फाल्स ता सानू कुछ स्टेटमेंट्स देतिया हूँ याने टोटल एहे सेवन स्टेटमेंट्स ने जिमे के तुसी सक्रीन दे उपर देख पा रहे हूँ ता इना स्टेटमेंट्स नो साने दसने है के ही सही ने या गलत ने आप एक ही स्टेटमेंट लेके इसनो देखते हां ता सड़ी पहली स्टेटमेंट है जी the green revolution has considerably increased the production of almost all food crops. के जड़ी green revolution है, इसने लगपग सारियां जड़ियां food crops ने, पोजंदियां फसला ने, उना दी production देविच, पैदावार देविच, काफी ज़्यादा वादा किता है. तब चेप्टर दे दूसरे पैरे चोई सानू पता लग जानदा है, के मेंली जड़ी green revolution है, इह तिन फसला देविच चाहिए है, जिमें के मैं तोनू पहला दसे है, या या वीड देविच, राइस देविच, अते मक्की मेज देविच, परंतु बाक्य जड़ियां food grains ने, जि इस देविच जनदी इशन दे विच, green revolution नामटी जाननी है, इस करके यह वाली statement ता 수도ली गलत है, इस देविच दाय के सारियाda food grains ने, green revolution नाय है, जो के सही नही है, इस मतलब ए जड़ी statement होगी, जी जड़ी false होगी, असे इस दे 49 नाल, इंडिया पाकिस्तान थे फिल्पाइन्स ने ता बल्कुल सही है जड़ा सड़ा चैप्टर दा अथमा पैसेज है उस दे विच काफी सारियां कंट्रीज दे विच जिना दे विच ग्रीन डेविलुशन आई उस दा जिकर होया है तसा नो पता लगया सी के इंडिया थे पाकिस पाकिस्तान दे विच राइस दी ग्रीन डेविलुशन आई है ते फिल्पाइन्स दे विच भी राइस काफी जादा पैदा होया है यह जड़ी साड़ी स्टेटमेंट है यह ठीक है इस करकिया सी इसनू तू लिख दे हाँ सी है जी के most of the pioneering agriculture research which led to the green revolution was conducted by Indian and Pakistani scientists के green revolution दे विच जड़े agriculture research होये ने ओना दे विच जड़े pioneer मतलब अग्गे जड़े लगण वाले जिनाने अग्गे वद के काम किता है ओ जड़े ज़्यादा तर scientist सीगे ओह सीगे पारती ते पाकिस्तानी तब अच्यो इस दे बारे chapter दे विच किते वी जिकर नी है कि India पाकिस्तान दे scientist ने green revolution लेके आई है हाँ इस गल्दा ज़रूर जिकर है इस chapter दे अठमे पैसे दे विच जिते दस्या गया सी कि दो decades दी research होई वी सालान दी research होई Mexico देश दे विच जिस करके Mexican dwarf variety मनी सी wheat दी जिस इसने के पूरे संसार दे विच करांती लेहन दी सी लेकिन होथे इंडिया पाकिस्तान scientist दा कोई जिकर नी होया इस करके एस statement साधी सही नहीं है असी एसनू false कहांगे साधी D statement है जी दा green revolution was an outcome of the use of high yielding varieties of seeds and modern methods of farming by a large number of farmers अब इलकुल सही है जी because chapter दे दुझे पैरे दे विच सनू पता लगया सी के जडी green revolution आई है basically इस करके आई है क्योंके आसी seeds दी जडी high yielding variety है high yielding मतलों ज्यादा चार देन वाली जडी variety है किसम है बीजांदी किसम है इकतासी हो यूज किती अते फिर modern method आदुनिक टंग farming दे अग्रिकल्चर दे यूज किते अते एहे बहुत सारे farmers द्वारा किते गई इवन के chapter दे विचे भी दसे आगया है कि एजडी farmers ने जो agriculture दे modern methods यूज कर रहे ने या बीजांदी जो नमी उनत किसम यूज कर रहे ने इना दी गिंती वादी ही जा रही है इस करके एजडी साधी statement है बिलकुल सही है इसनों सी ट्रू लिखांगे साधी next statement है जी के it is mainly in irrigated areas that the new seed and the new technology have worked well इड़ दा मतलब एथे green revolution तो ही है के जड़ी green revolution है ज़्यादा तार irrigated areas दे विचे आई है irrigated area दा मतलब अजे है इलाके जिना दे विच विचाई दे साधन अपलब धूंदेने ओथे नमे बीज अते नमी technology ने वधिया काम किता है इस chapter दे second passage दे विचे सानूं पता लगया सी के irrigated area दे विचे ता ग्रीन revolution आई है लेकिन जड़े rain fed areas ने ओथे green revolution नहीं आई क्योंके rain fed areas दे विचे हजे वी जड़े किसान ने ओहो वर्का दे निरपर ने ता ओथे नाता हो new seed अते new technology दा चंगी तरा इस्तेमाल कर पा रहे ने इस करके statement विल्कुल सही है असी इसनूं true दा नाम दमागे साथी छेवी statement है जी the green revolution is a worldwide phenomenon phenomenon दा मतलब कोई event कोई कटना जिसनूं के आसी देख साख देया या समझ साख देया तैथे मतलब ए है के जड़ी हरी क्रांती आई है पूरे संसार दे विच आई है के पूरे संसार चोन वाली कटन है तब अच्चे ओजी है नहीं है चैप्टर दे विच असी कई जगा पड़े है के एशिया दे कंट्रीज दे विच green revolution आई है बहु सारी कंट्रीज दे विच नहीं आई इस करके ये साथी statement गलत होगी जी असी एसनू false कहांगे साथी सत्मी ते last statement है जी के आ लार्ज majority of people living in rich countries know very little about agriculture इजडे अमीर देश ने ओदे विच जडे लोक रहन देने ओना दी ज्यादा तर जड़ी majority है ज्यादा तर जड़ी तदाद है उना लोक कांदी ओना नू बहुत कट खिती बड़ी बारे पता है अब अच्छे ओ साथे chapter दे चोथे message दे विचे काफी गल detail चाही सी ते असी बहुत ही detail दे विच भी पड़ी सी ओ दे विच सानू पता लगया सी के rich countries दे काफी सारे वसनिकानू ता agriculture दा पते ही नहीं है और अपने malls दे विच जान दे ने अपना स्तमान दे जो चाहीं दे ले आन दे ने उना था खेती बाड़ी वाले लाक्यां दे नाल या फार्मर्स दे नाल कोई contact नी है क्योंके एक गले भी है कि हो ज्यादा ता रोचीजां यूज कार दे ने जो अग्री कल्चर दे ना रॉलेटेड का थूं दियाने ता ए वरी स्टेटमेंट साथी बिल्कुल सही है असी एसनू true कहांगे टूडेंट साथा जड़ा फोर्थ क्वेस्टन है मुल्टीपल चवाइस वाला भड़ा ही इंटरस्टिंग है इसनू समझन दी लोड़ा है कैंदे इंक्रीज इन सीरियल प्रडुक्शन इस अफ ग्रेट सिग्निफिकेंस इन पूर कंट्रीज बट नॉट इंदा रिच वन्स वाई चूज ऑल दा राइट रिजन्स इननने क्वेश्चन ने पाया है के पूर कंट्रीज जड़े ग्रीब देश ने ओना दी वीच जड़ा सीरियल प्रडुक्शन है मतलब अनाज दी जड़ी पैदावार है उस दी बहुत ज्यादा महतता है ग्रेट सिग्निफिकेंस सिग्निफिकेंस दा मतलम है तो अनुट चैप्टर चवी दसे ऐसी दा मतलब हुन्द है महतता इंपोर्टेंस के पूर कंट्री दे विच जड़े कर आज दी पैदावार वाद दी है ता बहुत ज़्यादा महतता पूर्णी हो जान दी है गल पर इहें रिच कंट्री दे विच ज़ेकर आगरी कल्चर दी पैदावार वाद धूंदी है ता उत्य अन्नी ज़्यादा महतता पूर्णी है जिन्नी की पूर कंट्री दे विच है क्यों आते फेद सान्य भी कहा है कि जो तन्य ओप्षयं दितियां हो याने ओना दी पर जो सही ने होट चूज करो ता सड़े को ले जिमें तुसी देख रहे हूं पंज ओप्षयं दितियां गही याने हो साथ है कि 5 दे विच्छों कोई 1 सही होवे या हो साथ है कई सारियां सही होँ ता अपाँ 1-1 करके देख देख देए ता साड़ी पहली option है जी कि in rich countries people do not eat cereals कि अमीर countries दे विच अमीर देशान दे विच जड़े लोक ने ओहो cereals नहीं खान दे cereals दा मतलब एते बच्चे ओ अनाज नहीं कि आ जान दे इस दे विच तोड़ी wheat, rice वगएरा आ जान देने ता बच्चे ओ बिल्कुल सही है chapter दे विच असी चोथे passage पढ़े या सी कि rich countries दे जड़े ज़्यादा ता लोक ने ओहो dairy products जिमें के milk वगएरा या non-veig वगएरा ज्यादा प्रेफर कार देने जो ओनानू malls जो मिल जान देने agriculture नालोना दा contact बहुत काट है अनाज वगएरा हो बहुत काट खान देने ता एदा मतलब साधी पहली statement असी चोण सागदे है ए साधी सही है second, it is only in poor countries that cereals are grown on a large scale के ए सिरफ poor countries ही है ग्रीब देशी ने जिदे विच जड़े अनाज ने एक काफी वड़े पदरते पैदा कितते जान देने एवी गल सही है बच्चेव जड़ी green revolution आई है जिवें कैसी पूरे chapter चपड़े है एहे developing countries चाहिए है जो के ग्रीब देश ने इस करके सड़ी ए स्टेटमेंट भी सही है जो के आसी question दे अंसर देलेई सड़ी तीसरी है जी के farmers आरा small minority in rich countries but the majority in poor country depends on agriculture for their living के जड़े अमीर देश ने ओना देविच जड़े farmers ने बहुत cut गिंतिया होना दी जड़े के अपनी आजीवी का देलेई लिविंग देलेई agriculture देपेंड हुन देने अलागे poor countries देविच जड़े farmers ने ओ मैजोरिटी चने इस मामलेच यह भी answer बच्चे हो सही है because थाने इस chapter दे चोथे passage देविच देखिया थी के USA दे सिरफ 5% अपादी है जो के अगरी कल्चर दे डिपेंडेंट है बाकी दिया बादी ताँ अगरी कल्चर दे डिपेंडेंट है ही नी जड़के poor countries दे विचे बिलकोल उल्ट है इस करके यह वाली statement भी question दे आंसर दे ले यह सकते है साथी चोथी है जी के unlike the rich countries, the poor ones are not self-sufficient in food जिमें rich countries ने या mere countries ने ओदे विचे जड़े ग्रीब लोक ने ओहो पोजन दे मामले दे विचे self-sufficient ने, self-sufficient दा मतलब आतम निरपर, लेकिन ए हालत साथे poor countries दे नहीं है rich countries दे विचे ग्रीब लोकां को ले पोजन दी पहुँच है, परंतु poor countries दे विचे ग्रीब लोकां को ले पोजन दी पोहुच ने है, ओ self-sufficient ने हैं, ओन अनू हजे भी सरकार्दी मदद दे लेई देखना पेंदा है, ता इस दा मतलब एवी statement सही है, इसनों सी अपने question दे अंसर दे विचे शामिल कर सागदे हैं study last है, rich countries are no longer interested in agriculture but in unexplored area of science and technology, के जड़े अमीर देश ने ओहुँ हुण के इती बाड़ी ची ज्यादा interest नहीं लेंदे, ओहु science से technology दे जड़े unexplored areas ने जित्थे हजे exploration नहीं होई, खोज भी नहीं होई ओहुदे विचे जड़े इंटरस ले रहे हैं ता बिल्कुल सही है बच्चों, US से वर्गे जिने भी developed countries ने ओह अपनी science दे technology दे ज़्यादा पैसा लगान देने, बजाए के agriculture के तराज हलाके poor countries ने, जड़ियां developing countries जड़े विचे हजे भी हमें हुंदा जा रहे हैं जड़े विचे हजे भी agriculture दे उपर बहुत ज़्यादा पैसा लागादा है इस दा मतलब साड़ी ए वाली statement भी question दे आंसर चे शामिल हो साक दिया है ता एक तरिक्के दिना साड़ी यां 5 दियां 5 statement सही ने जिनन वसी ए वाले question दे आंसर चे शामिल कर सक दे बच्चे व साड़ा जड़ा चेमा question है वो भी multiple 24 वाला ही है असी पढ़ लेने है विचो दा falling make agriculture yields in developing countries poor के hate लिखयां दे विचों जो साननू निचे कुछ points देते होए ने केड़ी चीज विकास शील देशां दे विच जड़ी खेती बड़ी दी चाड़ हूं दी है उसनू कटाउं दी है poor दा मतलब एथे ग्रीब तो नी है poor दा मतलब एथे चाड़ दे कटन तो है ता एक वरी फेर question समझो के ग्रीब देशां दे विच फसल दी चाड़ काठ हूं दी है उदे केड़े केड़े कारण ने ता साड़े को ले निचे काफी सारे कारण ने आप आउननों देख देया पहली है जी के lack of irrigation facilities irrigation दा मतलब सिचाई नू कहा जंद है के सिचाई दे जड़े सादन ने उना दी कमी है बिल्कुल सही है जी गरीब देशां दे विच सिचाई दी सादन दी कमी है असी चैप्टर दे विच पड़े है के हजे भी poor countries हैं जड़े developing countries हैं उना देशां दे विच ज्यादा तर इलाके rain fed वाले ने उथे वर्खाते ने परने ता सही है जी सेकेंड है के lack of fertilizers fertilizers दा मतलब हुंदा बच्यों रसान ने खादा ता एहे एक तरह दी new technology है जो किसान यूज कर दे है ए दा मतलब ए भी सही है इस दी साड़ी कमी है साड़े poor देशां दे विच थाड़े ग्रीब देशां दे विच तीसरी है illiteracy illiteracy दा मतलब हुंदा बच्यों अनपड़ता देखो बच्यों अपा जदो answer देने है इस question दा ता ए देखके देने है के chapter दे मुताबग की यह statement सही है chapter दे विच किते वी ए गल नहीं आई जड़े सड़े developing countries है उना दे जड़े farmers ने किसान ने उनपड़ने ता हो साथ है कई students नू के illiteracy भी है एक कारण क्योंके ज़्यादा तर किसान अनपड़ हुंदेने ग्रीब देशां दे लेकिन illiteracy वाली जड़ी statement है नो chapter च नहीं है इस करके इस नू consider नहीं कर दे अपने answer च नहीं चाड़ देने है डी है जी poverty of farmers के किसान ग्रीब ने पर उन्तु बच्चेओ एवी चीज सड़े chapter च नहीं आई किते भी नहीं लिख्या हुया के farmers दी ग्रीबी करके चाड़ का ठो रही है ना था farmers दी ग्रीबी करके चाड़ का ठो रही है ना ही farmers दी illiteracy करके चाड़ का ठो रही है ए दोने गलना जड़िया ने न ए चैप्टर दे मताबक सही नहीं है इस करके इस ये पाइना नू अपने question दे answer च शामिल नहीं कर दे अगला है जी के unscientific methods of cultivation cultivation दा मतलब खेती बाड़ी के खेती बाड़ी ते जड़े unscientific methods ने unscientific दा मतलब वो ही प्राने तरीके किसान यूज कर रहे ने इस करके चाड़ कर दिया है बिलकुल सही है जी एसनों अपन सच शामिल करांगे अगला जी के low yielding variety of seeds low yielding variety दा मतलब के जड़े B जसी use कर दे है साड़े किसान यूज कर दे है पूर कंट्री दे विच ओना दी चाड़ काफी कट है एसे करके चाड़ कर जन दी है ए भी सही है जी answer जी in difference of the farmers के farmers प्रवाई नी कर दे ना गल्ला दी तब अच्यो ए गल्दा भी पूरे चैप्टर दे विच जिकर नी आया के farmers चाड़ दी परवाई नी कर दे farmer चाड़ दी परवाई क्यों नी करूंगा जे करो उसनों फसलां दी चाड़ ज्यादा मिलोगी तो ओदे लईता है गल्लाब करी है beneficial है इस करके आसी इसनों भी शामिल नी कर दे last है जी overpopulation overpopulation दा मतलब है वसों दा वद्दा के बहुत ज़्यादा वसों दा वद्दा होया है जी poor countries दे विच जिजदे करके वसलां दी चाड़ दे असर पेंदा था इस गल्दा जिकर चैप्टर च बार-बार होया तासी इस statement नू अपने answer च शामिल कर दें तासी total जड़ियां 5 statements अपने question दे answer च शामिल करांगे पहली है जी lack of irrigation facilities दूसरी है lack of fertilizers फिर है unscientific methods of cultivation low yielding variety of seeds अते overpopulation students मैं plus 1 अते plus 2 classes दे general English अते elective English दे बहुत सारे videos बनाए होये हान इना videos नू देखन दे ले तुसी YouTube दी search बारते जाके दीपक सूध love learning tool री टाइप करो result वीचाई पहली साइट दे दीपक सूध दे जाके click करो ता इस तरह तुसी channel ते पहुंच जाओंगे जिते तुसी videos दे एक section देखोंगे video से click करो तो अनू मेरियां बनाए होयां सारियां videos तो अनू मिल जानगियां इस दे विच प्लस 1 प्लस 2 दियां सारियां classes दियां जो मैं videos बनाए हान वो शामिल हान playlist वाले section दे जाके तुसी सारियां playlist प्रापत कर पाऊंगे जिमें के class 12 दी playlist चोथे नमबरते हैं इस ते तुसी जाके जदो विच फुल प्लेइलिस्ट करोंगे ताथ उनू class 12 दियां सारियां videos मिल जानगियां इसे तरह तुसी बाकी class 11 उनना दी playlist जाके सारियां videos प्रापत कर सकते हों ते इसे तरह मैं class 11 दे class 12 दियां grammar दियां video list बनाई होई है ता ओ सारियां videos तुसी प्रापत हो जानगियां ते एक playlist English selective class 11 दिवी है ते ओस दे विच तुसी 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 दिपक सूद Love Learning to Lead चैनल ते ज़रूर विजट करों ता नेक्स्ट मुल्टीपल चोईस क्वेश्चन है के सम अफ दा डिवेल्पिंग कंट्रीज विच नाव इंपोर्ट सिर्वेल्स यूस तु एक्सपोर्ट थैम अबाउट 40 दिवेल्पिंग कंट्रीज ने विकास शील देश ने ओहो चाली साल पहला था जड़े अनाज सी उसनू एक्सपोर्ट कर दे सी यूस तु एक्सपोर्ट थैम एक्सपोर्ट था मतलो हुंदा बाहर पे जना जदो अपा कुई चीज किसे देश तो दूसरे देश वाल पे इस देया है उसनू अपाँ एक्सपोर्ट करने है इंपोर्ट था बिल्कुल उल्ट हुंदा है इस दा एंटनीम शबदा है इंपोर्ट था मतलो मगवाउना ता स्टेटमेंट था मतलो हुए है कि 40 साल पहला था कुछ जड़े डिवेल्पिंग कंप्री सी गया विकार शिल देश सी ओहो पहला अनाज बाहर पे इस थी पर अजकल होना नू अनाज मगवाना पे रहे है वाट ब्रॉट अबाउट इस चेंज इस दा की कारन है चाली साल पहला था हो एक्सपोर्टर सी गये देश अजकल हो इंपोर्टर बनगे ता साड़े को ले फेर चार आंसर देते होई ने असी होना दे विच्चों सही आंसर चूज करने ता आपा इक की करके देख देयां जी ए है जी दा सैकिंड वर्ल्ड वार काफी सारे स्टूडेंट से इसते टिकला देंगे परंतु बच्चेयों याद करो चैप्टर दे छेमें पैसेज दे विच्च सिर्फ एन्नी गल राइटर ने लिखी सी के सैकिंड वर्ल्ड वार तो पहला कुछ कंट्री से जड़े के अनाज बाहर पेज दे सी आज कल इंपोर्टर होगे ता इस करके जल्द बाजी दे विच बच्चेयों याँसर टिक नी करना बिकोज ये सही नहीं है सैकिंड है जी पॉपुलेशन इक्स्पलोजन ये बिल्कुल सही है सैकिंड वर्ल्ड वार तो बाद जो शांती स्थापित होई पुवर कंट्रीज दे विच ता फिर बहुत ज्यादा पॉपुलेशन दा एक तरह दा विसफोर्ट होया एक्सपलोजन दा मतल हों दा है विसफोर्ट ता ए गलता पूरे चैप्टर ज भार बार आई है के पुवर कंट्रीज दे विच ज्यादा तर जड़ी पॉपुलेशन करके एक वर यसी स्टेटमेंट नो कंसीडरेशन च रख दें तीसरा देख दें ड्रॉट्स एंड फ्लॉट्स दा मतल हों दा है सोका फ्लॉट्स दा मतल हों दा हड सोके दे हड आली गल पूरे चैप्टर च नियाई असी पूरा चैप्टर पड़े है एदे विच नाता कि ते ड्रॉट्स दी गल आई या भी पूर कंट्रीज च ड्रॉट्स आ रहेने या फ्लॉट्ड आ रहेने इस करके ए आंसर साड़ा गल्थ हो गया इस करके ए भी आंसर गल्थ है ता साड़ा आंसर ही पॉपूलेशन वाला ही है के पॉपूलेशन दे वादे करके पॉपूलेशन इक्सप्लोजन करके जड़ी अनाज दी जड़ी परड़ेक्शन है ओहो पॉरी तरह उसनू मैच नहीं कार रही असी ये चैप्टर ची पढ़ेया सी के पॉपूलेशन इक्सप्लोजन ने सीरियल परड़क्शन आउटरन किता होया है या पाइक लाइन पड़ी सी चैप्टर चीस करके ए आंसर साड़ा बिल्कुल सही है साड़ा अठमा वी ऐसे तरहांदा ही क्वेस्टन है बच्चेओ कि दा सीरियल हूज प्रड़क्शन हैस इंक्रीज़ मोस्ट एज रिजल्ट ओफ दा ग्रीन रेवलिशन इज एक काफी ज्यादा इंपोर्टेंट क्वेस्टन है बच्चेओ है वी बड़ा असान के अनाज जिस्दे पैदावार दे विच बहुत ज्यादा वादा होया है ग्रीन रेवलिशन दे करके ओ केड़ है वी ओ केड़ा अनाज है जिस्दे उपर ग्रीन रेवलिशन दा असर सब तो ज्यादा पे है उस दे पैदावार दे वी सब तो ज्यादा वादा होया है तास इंडिया पाकिस्तान फिलपाइंज ये सारे देशहं ये वीड़ि पैदावार ये वाध्दा हुए है राइस ये विच्ट ही वाध्दा हुए है वचे वो मेस्च भी होए है थोड़ाजा वाध्दा बारले उषटा बिल्कूल न हुए है बारले जिसनों सी जों कहने है एस दे विच ता green revolution आयो नी मेज दे विच जरूर आई है small आई है modest आई है याद करो छे में पहरे दे विच दसे आगया सी के जड़ा सदा इंडिया पाकिस्तान दा कुछ हिलाका है उस दे विच मेज दी production दे विच modest increase आई है बड़ सिगनिफिकेंट आई है ता इस दा मतलब इसनों भी अपपा लेनी साख दे राइस दे विच काफी वादा होया है जो कोई शक नी है लेकिन वीड दे comparison दे विच राइस दे विच जड़ा वादा होया है इस करके सी आंसर बच्चेयों ला मांगे वीड कनक तर्डा नुमा क्वेस्चन वी बच्चेयों बहुत इंपोर्टेंट है पेपर जानवाला है यह एक खाली था है The Green Revolution in Developing Countries Ovs A Great Deal to Pioneering Research Done in Dash के जड़ी हरी क्रांती आईएर, Green Revolution आईएर, Developing Countries देविच, विकासिल देशां देविच उसदा मेन कारण एसी के एक पाइएर रिसर्च होई थी अगावदू रिसर्च होई थी, खोज होई थी कित्थे होई थी जी तासी बच्चेयों अपने चैप्टर दे विच पड़या है, सब्सक्राइब नोवे पैसेज दे विच इस दांसरा है ऐसी के मेक्सिको देश देविच जो के अमेरिका महादीब दा एक देश है, इस देश देविच दो दहाक्यां दी रिसर्च होई, 20 सालां दी रिसर्च होई जिस देनाल एक मेक्सिकन ड्वाफ वीट वराइटी पैदा किती गई, जिसने के पहला दी वीट वाली वराइटी नालों दुगणा तिगणा चार देता, जिस करके ग्रीन रेविलिशन आई है, इस मेक्सिको दे विच एक अम होया सी इस करके इस दांसरा सी मेक्सिको लिख ता स्टुडेंट्स इस देनाल ही सदे इस चैप्टर दे सारे मल्टिपल च्वाइस टाइप वाले क्वेस्टिन आंसर्स कबर हों देने, उमीदा बच्चे हो के तो आनू है सारे क्वेस्टिन आंसर्स समझ आ गई होंगे, जेकर फेर भी तोड़ा कोई डाउट है ता तुस मनू कोमेंट सेक्षन दे विच पुछ सकते हूं मैं उस दा आंसर जरूर दे मांगा, वीडियो दे एंटे मैं तो आनू मेरे द्वारा बनाये हुए डियर तो आल दा म्यूजी दे होर बहुत सारे चैप्टर्स दे क्वेस्टिन आंसर्स दे लिंक शेयर कर रहा हां, नेक्स् झाल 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 झाल